नमस्कार, न्यूज आज में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ जुनेद राश्टपती रामनात कोविंद कबीर बहुत सव कारिक्रव में शामिल हुए इस मौके पर राश्टपती कोविंद ने कहा कि संत शिरोमनी कबीर का उत्सव सागर में मनाया जाना बेहद उप्योगत है यहां संत कबीर जी का 300 साल पुराना आश्रम है, कबीर जी ने हमें सिखाया कि हमें धरातल पर रहकर मानों सेवा करनी है और मैं जनता की सेवा कर रहा हूँ वहीं राश्यपाल आनंदी बेन पर टेल ने कहा कि कबीर के दर्शन से हमें प्रेणा मिलती है कि कैसे उन्होंने लोग कल्यान के लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया कबीर केवल संती ही नहीं बलकि रचनाकार भी थे उनका भक्ती आंदुलन और रचनाय समाच को गहरे इस तर तक प्रभावित करती हैं इनकी रचनाओं ने हिल्दी प्रदेश की भक्ती आंदुलन को गहरे सतर तक प्रभावित किया था तो यह अभी यादे हैं हमारे ताजी है अब इसलिए मैं सोचता हूँ कि जिन चीजों से मैं जुडा रहा आखिर राश्पती बन गया तो क्या हुआ आखिर रहना तो हमें धरातल करी है और इन्हीं की सिर्वा के लिए यद मैं बना हूँ तो कुछ कर सकूँ तो इसको मैं अपना सोबाग समस्ता हूँ भौपाल से बिरो रिपोर्ट नियूज आज अभी तक के लिए इतना ही नमस्कार